एक गाव में चरंटास नाम का एक चरवाह रहता था उसके पास बहुत सी गाएं और बक्रिया थी गोपी नाम का एक छोटा सा लगा उन बक्रियों को रोज गाव से बाहर चराने के लिए ले जाता था एक दिन गोपी सभी बक्रियों को लेकर जा रहा था तब उसने देखा कि एक बक्री चल नहीं पा रही है अरे ये इस बक्री को क्या हो गया, ये चल क्यों नहीं पा रही ओ, इसके पैर में चोट लगी है, आओ मैं तुम्हें मरहम लगा देता हूँ शाम को गोपी ने चरंदा से बताया कि रानी के पैर में चोट लगी है उसका दर देखकर गोपी को बहुत दुखुआ गोपी दुखी होकर घर चला गया क्या हुआ गोपी आज बहुत उदास लग रहे हो बेटा मा चरंदास की बक्रियों में एक बक्री रानी है उसके पैर में चोट लगी है वो चल भी नहीं पा रही वो रोज मेरे साथ चरने के लिए जाती है पर वहां कुछ नहीं खाती बस एक जगा बैठ जाती है मुझे उसकी बहुत चिंता है मा क्या चरंदास उसका इलाज नहीं करवा रहा नहीं ठीक है बेटा चिंता मत कर मैं कल लेब बना दूँगी वो तुम उसे उसके पैर पर लगा देना खुद से धास काट कर उसके आगे डाल देना वो खा लेगी ठीक है मा कच दिनों बाद गोपी को पता चला कि चरंदास अपनी बक्रियों को पेचना चाहता है अब उसे रानी की चिंता होने लगी उसके पता था कि चरंदास रानी को पसंद नहीं करता गोपी बक्रियों को अच्छे से नहला धुला देना साफ सुथरा कर देना कल इनके लिए ग्राहा काएंगे मैं बक्रियां बेच रहा हूँ अगले दिन बहुत से लोग आए और बक्रियां खरीत कर ले गए पर रानी को किसी ने नहीं खरीदा लगता है ये रानी तो कसाई को बेचनी होगी ये सुनकर गोपी को रानी की चिंता होने लगी उसने अपनी मा से कहकर रानी को खरीद लिया अब वो मा बेटा रानी का अच्छे से खायाल रखते लगे रानी रोज इतना दूद देती कि मा बेटा तो कभी भी दूद की कमी नहीं महसूस करते एक तिन गोपी रानी को लेकर कहीं जा रहा था तभी रानी एक पेड़ के नीचे मिट्टी खोडने लगी रानी क्या कर रही हो ला दिखाओ मुझे तभी गोपी ने देखा कि पेड़ के नीचे से सोनी के पांस सिक्के निकले हैं सिक्के बेच कर अब मा बेटा पहुत अमीर हो चुके थे जब से रानी जो गोपी लेकर गया है उसके तो दिन ही फिर गये है लगता है वो कोई मामूली नहीं जादूई बक्री थी रात के समय चरन दास्ते रानी को चुराई लिया और गाउं से बाहर जाकर रानी से कहने लगा तुम अगर जादूई बक्री हो तो मुझे भी सोने के सिक्के दो वरना मैं तुम्हे कसाई को बेच दूँगा रानी उसको एक और पेड़ के नीचे ले गई और वहां उसे चोरे का हार मिला वाह रानी तुम तो सच में जादूई हो तभी वहां राजा के सिपाही आए और उन्होंने चरन दास को पकड़ लिया ये हार रानी का है जरूर तुम ही ने चोरी किया होगा चलो हमारे साथ चरन दास को चोरी के इल्जाम में जेल हो गई और रानी गोपी के साथ वापस चली गई बुराई करने वाले के साथ हमेशा बुरा होता है जादूई दर्वाजा एक गाउ में दो दोस रहते थे एक का नाम था कमल और दूसरे का विमल कमल बहुत महनती और समझदार था लेकिन विमल बहुत आलसी और कामचोर एक दिन विमल मैं कल सुबह अपने खेतों के आलू बेचने के लिए शेहर जाऊंगा क्या तुम चलोगे मेरे साथ हाँ चलूँगा पर तुम मुझे बाजार से कचोरे खिलाना हाँ हाँ खिला दूँगा तुम चलो तो वो दोनों अगली सुभा शेहर की ओर चल पड़ते हैं शाम तक सारे यालू बेच कर जंगल के रास्ते से वापस आते हैं तभी उन्हें जंगल में एक तेज रोश्णी दिखाई लेती हैं विमल देख कितनी तेज रोश्णी चल चल कर देखते हैं ओहो मुझे तो आलस आ रहा है पर चलो तुम्हारे साथ चलता हूँ दोनों रोश्णी का पीछा करते हुए एक बड़े से बर्गत के पेड़ पहुशते हैं पेड़ में से बहुत साधा रोश्णी आ रही थी पेड़ के नीचे एक दरवाजा था जैसे ही वो पेड़ के पास पहुशते हैं दरवाजा खुल जाता है दोनों अंदर चले जाते हैं अरे वाह, यहां तो बहुत सा सोना रखा है ये जगा तो पहले कभी नहीं देखी हाँ भाई, ये देख, यहां एक दादा जी बैठे है नमस्ते दादा जी आओ कमल और विमल, कैसे हो बच्चो दादा जी, आपको हमारा नाम कैसे पता मुझे बहुत प्यास लगी है पहले मुझे थोड़ा पानी पिलाओ हाँ दादा जी, मैं अभी लाया कमल ने दादा को पानी पिलाया और विमल ने उनके पैर दमाने शुरू कर दिये बेटा, तुम लोग बहुत अच्छे हो ये लो, ये लो मेरे बच्चो ये पौधे ले लो तुम्हारे सभी दुख, तर्थ, दूर हो जाएंगे हमें अपने जीवन में एक पेड कम से कम लगाना ही चाहिए कमल और विमल तोनों पौधों को लेकर चल पड़े कमल तुमने देखा कि वहां कितना सारा धन होते हुए भी उस पौधे आदमी ने हमें बसे पौधा दे दिया अरे नहीं, ऐसा मत सोचो जो भी उन्होंने दिया वही हमारा ही नाम है नहीं, नहीं, मैं अभी वापस जाता हूँ और सोना लेकर आता हूँ विमल वो पौधा वही फेक पेड़ पर वापस चला गया पर उसे अब वो दुबारा दर्वाजा नहीं दिखा उसे खाली हाथ वापस लोटना पड़ा मगर कमल ने जाकर वो पौधा अपने आंगन में लगा दिया कुछी महीनों में उस पौधे में से सो अलग अलग पौधे निकले वो पौधा कभी भी बिना फलके नहीं होता और विमल के पास अब पर्षताने के सिवा कुछ नहीं था और कमल के पास पैसे की कोई कमी नहीं थी ज्यादा के लालच में थोड़ा भी छोड़ना मुर्कता है खूप सूरत मा एक गाउ में भोला नाम का एक लड़का अपनी मा के साथ रहता था उसकी मा का चहरा थोड़ा चला हुआ था अपनी मा को भोला पसंद नहीं किया करता था मा, तुम बहुत सुभा सुभा सामने मताया करो, मुझे सुभा के समय सुन्दर चीज़े देखना अच्छा लगता है, तुम्हारा चेहरा नहीं ठीक है बेटा मैं तुम्हारा नाश्ता मेज पर रख दिया करूंगी तुम इसे खा लिया करना मैं सुभा के समय तुम्हारे पास नहीं आऊंगी ठीक है भोला हमेशा अपनी मा को कभी अपने स्कूल नहीं आने देता एक दिन उसकी मा ने देखा कि स्कूल से टीचर ने मा के लिए नोटिस भेजा है मा चुपचाप स्कूल पहुँच गई इस बात से भूला बहुत अराज हो गया बेटा मैं तो इसी लिए स्कूल आई थी कि टीचर तुम्हें न राटे नहीं मा तुम मेरा अपमान करने के रादे से स्कूल आई थी मेरे सभी दोस्त तुम्हें देखकर डर गए ये तुमने ठीक नहीं किया मुझे अब स्कूल छोड़ना होगा वरना सब मेरा खूब मजाग उड़ाएंगे ऐसा मत करो बेटा तुम पढ़ोगे नहीं तो बड़े आदभी कैसे बनोगे मेरा सपना है कि तुम बड़े होकर खूब तरक्की करो नहीं मा अब मैं अपनी बेज़ती बरदाश नहीं कर सकता भोला ऐसा कहकर वहां से चला गया थोड़े दूरे पर उसकी मौसी का घर था वो अपनी मौसी के घर पहुचा उसकी मौसी बहुत खूबसूरत थी इसलिए उसे अपनी मौसी बहुत पसंद थी क्या बात है बेटा आज यहां कैसे भोला ने सारी बात मौसी को बता दी और रोने लगा हरे भोला रो मत मैं तुझे आज बताती हूँ कि तुम्हारी मा का चहरा कैसे चला भोला मौसी की बात सुनने लगा तुम्हारी मा मेरी ही तरह बहुत सुन्दर थी पर एक दिन तुम्हारे घर में आग लग गई और तुम उसमें भंस गए तुम बहुत छोटे थे तुम्हें बचाने के लिए तुम्हारी मा आग में कूट गई मगर तुम्हें बचा लिया क्या सच में? तुम्हारी मा तुमसे इतना प्यार करती है कि तुम्हें दुख ना हो इसलिए कभी उसने ये बात तुम्हें नहीं बताई कि उसका चहरा कैसे जला क्या मेरे मा ने मुझे बचाने के लिए अपनी जान की परवाह नहीं की? मैंने अपनी मा को कितना दुख दिया है और मा ने हमेशा मुझे प्यार दिया है तुम्हारी मा से ज्यादा प्यार तुम्हे कोई नहीं करता ये बात हमेशा याद रखना बेटा मौजी अब मैं कभी मा को तंग नहीं करूंगा भोला भागता हुआ अपनी मा के पास जाता है और मा से माफी मागता है मेरा प्यारा भोला बेटा, मेरा बच्चा सबसे अच्छा है मा का प्यार ही उसकी सुन्दरता है चूहे की शादी एक बार की बात है जंदल में शेर की शादी हो रही थी जिसमें सभी जानवरों को बुलाया गया था सिवाए चूहे की चूहे का नाम था चिंटू जब चिंटू को शेर की शादी के बारे में पता चला तो उसे बहुत बुरा लगा यह तो हथ ही हो गई शेर ने सभी चानवरों को ने उता दिया और मुझे नहीं दिया अब तो मैं भी अपनी शादी करूँगा इस दुनिया के सबसे शक्ति शाली व्यक्ति की बेटी के साथ शादी करूँगा जो कि शेर की दुलहन से भी ज्यादा सुन्दर होगी जुहे ने शादी का फैसला कर लिया था और अपने लिए दुलहन ढूणने निकल गया रास्ते में उसकी मुलाकात हाथी से हुई हाथी का नाम फोला था अरे चिंटु कहा जा रहे हो? मुझे शादी करनी है इसलिए मैं अपने लिए दुलहन ढूणने जा रहा हूँ क्या बात है यह तो बहुत अच्छी बात है पर एहसास होता है कि सूरत ज्यादा बल्वान है सूरत भगवान मैं तुम्हारी बेची से शादी करना चाहता हूँ क्या तुम मुझे अपनी बेची के योग्य मानते हो? मुझे इससे कोई आपत्ती नहीं पर मुझसे ज्यादा बल्वान तो बादल है तुम उसकी बेची से शादी कर लो फिर चूँहा बादल के पास गया बादर मैं तुम्हारी बेटी से शादी करना चाहता हूँ क्या तुम मुझे अपनी बेटी के योग्य मानते हो मुझे बहुत खुशी होगी लेकिन मुझसे ज्यादा बलवान तो परवत है चिंटू परवत के पास गया मैं तुम्हारी बेटी से शादी करना चाहता हूँ क्या तुम मुझे अपनी बेटी के योग्य मानते हो? मुझे खुशी होगी परन्तु मेरी चोटी पर एक काला चूहा रहता है जिसने अपने दातों से मुझे कुरेट कर वहां एक बिल बनाया है और वहां अपने परिवार के साथ रहता है जब चिंटूस चूहे के पास जाकर अपनी बात कहता है तो वह उसकी बात मान लेता है शादी के दिन वह सारे जानवरों के साथ शेर को भी नियोता देता है क्योंकि वे समझ जाता है कि हम चूहे ज्यादा शक्तिशाली होते हैं सभी एक समान है इसमें छोटे बड़े का भेधा आप नहीं करना चाहिए